तो Freands, मुझे तो लगता है कि ये फ़िश जो है एक से फुल लोडेड है। तो आप लोगों को क्या लगता है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मुझे तो लगता है कि एक से फुल लोडेड है Freands.
हाय Freands, मैं मनोज आप सब लोगों का आपका चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। तो Freands, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे। तो Freands, आज मैं आ गया हूँ एक नया वीडियो लेकर जो है फिश के related, zebra fish, specially zebra fish. तो मैं आज रात को एक वीडियो देख रहा था यूट्यूब में कि आप कैसे जेब्रा फिश से जब आप ब्रीडिंग ले सकते हो, उसका बच्चा वगैरह कर सकते हो। तो Freands, मेरा मन में ख्याल आया, मेरे पास भी तो 2, 4, 5 जेब्रा फिश है, तो उसका भी तो पेट देखा मैं एक से लोड हो गया। तो मेरा मन में भी ख्याल आया क्या मैं कर सकता हूँ क्या घर पे। तो Freands, उसके लिए मैं रात को ही वीडियो बनाना स्टार्ट कर दिया और सेटअप भी करना चालू कर दिया मछली का, जो आप लोगों के साथ शेयर भी कर रहा हूँ। तो Freands, मैं जो वीडियो में देखा, जो दूसरा भाई लोग जो बनाया वीडियो, उससे ही मैं देख के उससे इंस्पायर होके मैं ये प्रोजेक्ट बना रहा हूँ अभी फ़िलहाल, ठीक है। तो उसके लिए जो मैं देखा वैसे ही मैं तो एक ऐसा बर्तन ले लिया, उसमें पानी भी ले लिया। आप जो करना है वो Freands एक नेट लेना है, क्योंकि मैं जो सुना है कि ये जेब्रा फिश जो अंडा देता है वो खुद उसका अंडा ही वो लोग खा लेता है, ठीक है, उसके पास रहेगा तो उसके लिए एक नेट का बंदोबस्त करना पड़ेगा जो कि उसका अंडे से उसको दूर रखेगा। तो Freands, मुझे लगता है कि ये मस्क्यूटो नेट बहुत ही, इसका जो होल है बहुत ही एकदम बारीक है, इससे उसका अंडा नहीं निकल सकता। तो Freands, मेरा तो मन में ख्याल है तो इससे तो बचने के लिए कुछ करना पड़ेगा। तो Freands, मैं इसके ऊपर, इसके अंदर जो पानी में रहेगा उसमें बड़ा बड़ा होल कर दिया, छेद कर दिया एक चाकू की मदद से, छुरी की मदद से, ताकि इसके अंदर जो अंडा गिरेगा तो वो इस छेद से बाहर निकल जाएगा उस पानी में, और मछली जो है उस नेट के ऊपर रहेगा। तो Freands, यहाँ तक तो प्लान सब ठीक था और मेरा उम्मीद भी था, क्योंकि मेरा फिश जो है वो फुल लोडेड था, ठीक है। तो मेरा उम्मीद भी था कि मेरा ज़रूर कुछ ना कुछ तो रिज़ल्ट मिलेगा ही। तो मैं छेद करके या इसको अच्छे से सेटअप करके इसमें जो है मैं मछली को छोड़ दिया।
तो फ्रेंड्स फाइनली मछली को मैं छोड़ दिया। तो देखिए 3 येलो है, 2 ब्लू ग्रीन है और 2 ऑरेंज है, ठीक है। तो ये देख सकते हो, मेरे ख्याल से तो ये फुल एक से लोडेड है, ठीक है। आप लोग ही कमेंट में बताइएगा कि ये एक से लोडेड है कि नहीं। तो मुझे तो लगा था कि ज़रूर ये एक देने वाला है और एक इसके पेट में बहुत अच्छे से हुआ भी है। तो मेल फीमेल भी है इसमें कंफर्म। तो मुझे लगता है जितना मेरा नॉलेज है जितना ज़्यादा तो नहीं है, मैं वीडियो देख के मैं ये सेटअप को तैयार किया, क्योंकि मुझे भी घर पे जेब्रा फिश अगर मिल जाएगा चिक्स उसका बच्चा जेब्रा फिश का तो अच्छा ही लगेगा, क्योंकि मेरा पास तो जेब्रा फिश है ऑलरेडी। तो अब इसको रात में ही मैं इस सेटअप को करके अभी फ़िलहाल तो इसको ढक दूंगा और सुबह मैं आप लोगों को दिखाऊंगा क्या रिज़ल्ट आया है। तो फ्रेंड्स आप देखिए सुबह सुबह मैं अभी आ गया सेटअप के पास। तो आके क्या देखता हूँ फ्रेंड्स, जो मैं वहाँ पे छेद किया था नेट पे, तो वो छेद से ही मछलियाँ क्या किया पानी में अंदर चला गया, ठीक है। पानी के अंदर मैं देखा कि पानी के बाहर नेट के ऊपर 3 है और नेट के बाहर पानी में 3 चला गया। तो फ्रेंड्स अभी तो मेरा उम्मीद भी थोड़ा सा डाउन हो गया कि क्या हुआ, कि मछली के ने अंडा दिया कि नहीं दिया, मेरा भी तो कुछ समझ में नहीं आया, वो लोग खा भी ले सकता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे थोड़ा निराश हो गया मैं, उम्मीद खो दिया क्योंकि कुछ भी नज़र नहीं आया मेरा अंडा। तो इस प्लान को तो यहीं पे ख़त्म कर दिया। उसके बाद थोड़ा दिन बाद फिर देखेंगे, कोशिश करेंगे क्या होता है कि नहीं, वो भी आप लोगों के साथ शेयर करेंगे ज़रूर। तो फ्रेंड्स अभी तो क्या कर सकते, कुछ नहीं हुआ तो नहीं, लेकिन हम छोड़ना हार नहीं मानेंगे, फिर से दोबारा कोशिश करेंगे, ट्राई करेंगे। तो फ्रेंड्स उसके लिए तो थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन अभी फ़िलहाल क्या करूँगा देख सकते हो, एक मैं डब्बा लेके ले आया। इसमें क्या करूँगा फ्रेंड्स, इसमें तो मैं भी फ्रेंड्स वीडियो जो यूट्यूब में देख रहा था, मछली का जब प्राइस निकलता है उसका छोटा छोटा बच्चा, तो उसको खाने के लिए भी कुछ होता है जो इन्फ्यूसुरिया बोलते हैं, जो भी बोलते हैं, मेरा तो ठीक से नहीं निकल रहा है मुख से। तो फ्रेंड्स उसका बनाने का कोशिश करेंगे हम। अभी जो हम लोग पहले जो प्रोजेक्ट लिया था बनाया था उसमें तो फेल हो गया, लेकिन हार नहीं मानेंगे, दूसरी बार फिर भी कोशिश करेंगे। लेकिन उससे पहले उसके लिए कुछ तो खाने का बंदोबस्त भी करना पड़ेगा, इसलिए ये इन्फ्यूसोरिया हम लोग तैयार करेंगे। ये तो बहुत ही इजी है, हम लोग घर पे भी आराम से बना लेंगे, क्योंकि इसके लिए पुराना जो पानी है वो ले लेंगे और थोड़ा फ्रेश नॉर्मल वाटर उसको ऐड कर देंगे। अब इसके बाद इसमें कुछ और भी कुछ ऐड करना पड़ेगा, तो देखिए मैं क्या ऐड करता हूँ। तो फ्रेंड्स ये सब तो मेरा खुद का कुछ भी आविष्कार जो है बोलते वो नहीं है, मैं यूट्यूब से ही दूसरे भाई लोगों को वीडियो देख के मैं ये बना रहा हूँ। तो इसमें मैं 2-3 काले का जो बनाना का छिलका होता है वो मैं डाल दिया। और इसको अभी देखिए ऐसे मैं जो जहाँ पे ज़्यादा धूप नहीं पड़ता है वहाँ पे मैं रख दूँगा। पानी ज़्यादा हो गया शायद, मैं कम कर देता हूँ। तो इसको अभी जो नेट से मैं इसको कवर करके ये साइड में मैं रख दूंगा, जहाँ पे ज़्यादा धूप नहीं पड़ती है। पानी ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, यहाँ पे इसको पानी ठंडा रखना चाहिए, ठीक है, नॉर्मल। तो फ्रेंड्स ये मैं यूट्यूब के वीडियो देख के ही मैं बना रहा हूँ, क्योंकि इसको बनाने के बाद फिर दोबारा मैं कोशिश करूँगा जेब्रा फिश का प्राइस को पाने के लिए, वो फिर से वीडियो आएगा। तो फ्रेंड्स अभी फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही। आपको कैसा लगा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, हमें सपोर्ट ज़रूर कर दीजिएगा, ताकि ऐसा इंटरेस्टिंग और एक्सपेरिमेंट वाला वीडियो हम लेकर आता रहूँगा आपके लिए। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट।